हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूँ Pushpa pushpa real vlog channel में आप सभी फ्रेंड्स का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, कैसी हैं आप सभी? सभी ठीक होंगी, मैं यही आशा करती हूँ फ्रेंड्स। और आज मैं ठीक नहीं हूँ, मैं थोड़ा सा दुखी हूँ, परेशान हूँ फ्रेंड्स। और आज मेरा कोई रूटीन ब्लॉग भी नहीं है। आज फ्रेंड्स मैं किसी के बारे में अपने चैनल पर खुलकर बोलना चाहती हूँ, आप सभी से बात करना चाहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ जिनके बारे में पिछले कई दिनों से यूट्यूब पर काफ़ी शोर हो भी रहा है और आप में से कई सारे लोगों ने उनके ऊपर वीडियो भी बनाए हैं। और आज फाइनली मैं भी बहुत मजबूर हूँ उनके लिए ब्लॉग बनाने पे, वीडियो बनाने पे। बहुत ज़रूरी मुझे लगा आज, तब मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए मैं बात करने जा रही हूँ आज आ, हमारे यूट्यूब की जानी मानी और बहुत ही मतलब फेमस महिला के बारे में, एक लेडी के बारे में जिसका नाम है रमा। उनके चैनल का नाम है Ayan mom and beauty. Ayan mom and beauty उनके चैनल का नाम है। और रमा दी किसी परिचय की मोहताज नहीं है। मैं क्या ही शब्द बोलूँ उनके लिए है जिनके मिलियन से सब्सक्राइबर है। रमा दीदी जो है वो किसी परिचय की मोहताज नहीं है फ्रेंड्स, ये आप भी सब जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। किसी पहचान की मतलब मैं या आप कोई उनको एक पहचान दे, उनके बारे में बताए, इसकी वो मोहताज नहीं है। वो यूट्यूब की एक जानी मानी हस्ती हैं, एक जाना माना चेहरा है और काफ़ी मतलब संघर्ष किया है उन्होंने यूट्यूब पर। और आज फ्रेंड्स अभी थोड़ा देर पहले ही मैंने उनका एक पोस्ट देखा और वो पोस्ट देखकर मतलब मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत दुखी भी हूँ उनके लिए कि एक लेडीज़ अपने लिए ऐसा कैसे सोच रही है, ऐसा कैसे बोल सकती है। तो अभी एक पोस्ट उन्होंने डाला है जिसमें उन्होंने लिखा है कि मैं ज़िंदगी से परेशान हो चुकी हूँ और यूट्यूब भी मैं छोड़ रही हूँ और मेरी याद मेरा अयान, मतलब उनका बेटा उस, उसका नाम अयान है, तो मेरी याद दिलाता रहेगा, अयान मेरी याद आप सबको दिलाता रहेगा, ऐसा उन्होंने कुछ लिख कर और कमेंट डाला है। फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम से उनके बारे में, उनकी ननद के बारे में, उनके ससुराल वालों के बारे में काफ़ी कुछ नेगेटिव कमेंट किए जा रहे हैं। स्पेशली उनके बारे में बहुत कुछ गलत कहा जा रहा है जो कि नहीं कहना चाहिए। मैं उन नेगेटिव कमेंट करने वाले को हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ आप सब ऐसा मत करिए। किसी की बसी बसाई ज़िंदगी को इस तरीके से उजाड़ना अच्छी बात नहीं है।
आप लोग या मैं कोई नहीं होते हैं किसी की ज़िंदगी को या किसी के बारे में बोलने का हमें कोई हक नहीं है। हम किसी के लिए अच्छा नहीं बोल सकते हैं तो हमें बुरा बोलने का भी कोई हक नहीं है फ्रेंड्स। ये यूट्यूब है और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है फ्रेंड्स, यहाँ बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता। रमा दीदी ने जो भी आज कामयाबी पाई है वो अपने दम पर पाई है फ्रेंड्स। हम हम उनके बहुत पुराने सपोर्टिव हैं, हम उन्हें बहुत पहले से देखते हैं और शायद उन्हीं लोगों को रमा दीदी और भी कई सारी आ, मतलब बड़ी यूट्यूबर है जिन्हें देखकर आ, हमने कुछ सीखा और उन्हीं की देन से आज हम भी यूट्यूब पर हैं। तो आज उनके बारे में ऐसा सुनकर या उनका ऐसा पोस्ट देखकर बहुत दुख लग रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत दुख है। होकर लोगों की बातों से परेशान होकर बहुत दुखी हैं वो और उन्होंने कई बार इस तरीके के video भी बनाए हैं अपने लिए जिसमें उन्होंने अपनी सफाई दी है और अपने बारे में कहा है, उन्होंने अपने बारे में, अपनी फैमिली के बारे में बताया है। और फ्रेंड्स देखिए, किसी का भी 10 मिनट या 12 मिनट का video देखकर हम किसी की ज़िंदगी का फ़ैसला नहीं कर सकते। किसकी लाइफ में क्या चल रहा है, किसके रिश्ते में क्या चल रहा है, ये हम नहीं तय कर सकते क्योंकि 10-20 मिनट में सारी चीज़ें नहीं क्लियर हो जाती फ्रेंड्स। और ये चीज़ें भी उन्होंने कई बार खोल कर अपने ब्लॉग में, अपने चैनल पर उन्होंने बताया है। अयान मॉम ब्यूटी अपने दम पर जो भी हैं आज वो अपने दम पर है और अब से लेकर हम उनको लगभग लगभग चार साल से देखते हैं। मैं तो अयान मॉम को तब से देखती हूँ, अयान मॉम एंड ब्यूटी को मैं तब से देखती हूँ जब वो फर्स्ट जब वो वन रूम सेट में रहते थे और जब उन्होंने अपने चैनल की शुरुआत की थी और उनका बेबी उस समय बहुत छोटा था, तब से उन्होंने शुरुआत की थी और उनकी जर्नी बहुत मुश्किल रही है, बहुत कठिन रही है फ्रेंड्स। आप समझ सकते हैं एक छोटे बच्चे के साथ यूट्यूब पर काम करना कितना मुश्किल है। जो कर रहे हैं उन्हें भी पता होगा और जो नहीं कर रहे हैं वो भी समझ सकते हैं कि कितना मुश्किल हो, होगा यहाँ पर आकर काम करना। तो मैं तो यही कहूँगी कि फ्रेंड्स, आप किसी को सपोर्ट ना कर सकें तो किसी को आप डीमोटिवेट भी मत करिए, किसी को मरने पे मजबूर मत करिए, किसी को एकदम मतलब ज़िंदगी को ख़त्म करने पर मजबूर मत करिए, किसी को जीने दीजिए। उन्होंने किसी का क्या बिगाड़ा है रमा दीदी ने, मेरे के सम, मेरे समझ में नहीं आता कि इतने नेगेटिव कमेंट भर भर के करते को करते कोई कैसे हैं। हम तो उनके लिए एक अच्छा ब्लॉग बना रहे हैं, video बना रहे हैं, तो भी हम डर रहे हैं किसी के बारे में बोलने से पहले। आप कैसे बोल लेते हो किसी के भी बारे में, कैसे जज कर लेते हो आप कि ये ऐसी होंगी वो वैसी होंगी। उनके बारे में बहुत कमेंट मैंने भी पढ़े हैं, उनके वीडियोस मैं भी देखती हूँ।
अच्छे ब्लॉग बनाती हैं और उनके ब्लॉग जो है फ्रेंड्स नेचुरल video होते हैं, उनके कोई दिखावा नहीं, कोई मतलब ड्रामा नहीं होता उनके वीडियो में। ज़्यादा कर की रेसिपी की शौकीन है वो और कुकिंग की शौकीन है, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी, बहुत अच्छी अच्छी कुकिंग वो शेयर करती हैं अपने वीडियो में, अपने ब्लॉग में और अपना जो है डेली का रूटीन वो शेयर करती हैं। तो वो किसी के बारे में नहीं बोलती, वो किसी के बारे में ब्लॉग नहीं बनाती, वीडियो नहीं बनाती, तो मैं और आप कौन होते हैं उनके बारे में कुछ बोलने वाले। हाथरस जो हाथरस ब्लॉगर, उनकी जो ननद है उनके रिश्ते को लेकर और रमा दीदी के रिश्ते को लेकर भी काफ़ी नेगेटिव कमेंट किए गए, ब्लॉग्स बनाए गए उनके ऊपर। ये भी गलत है फ्रेंड्स, ऐसा मत करिए। उनकी देवरानी आई हुई है, न्यू न्यू देवरानी आई हुई है उनकी अभी अभी, मतलब उनके बारे में यूट्यूब पर जब से उनके देवर की शादी का जो प्रोग्राम शुरू हुए हैं तब से और जब तक उनकी देवरानी घर में घर में आ गई हैं तब तक उन पे मतलब तब से ही उनके ऊपर जो है नेगेटिव कमेंट शुरू हो चुके थे। और अब तो उनकी देवरानी भी घर में आ चुकी है और अब वो वापस पटना आ चुकी हैं। पटना अभी वो फ़िलहाल में पटना रहती हैं, उनके हस्बैंड वहीं जॉब करते हैं तो वो वहीं हैं। तो फ्रेंड्स आप सभी मतलब कोई अपनी ज़िंदगी से इतना परेशान है, कोई अपनी लाइफ से परेशान है, अपनी फैमिली की टेंशन में परेशान है, अपने बच्चे से परेशान है, उनका बेबी भी बीमार रह रहा है, उनका बेटा, और अभी शादी की थकान भी है, घर के सारे काम भी है, आकर यहाँ भी पटना में भी वो सारा कुछ मैनेज कर रही हैं, डेली ब्लॉग बना रही हैं, उनकी तबीयत भी ठीक नहीं रह रही है। और ऐसी कंडीशन में आप सब उनको मतलब इस तरीके के वर्ड यूज कर रहे हैं उनके लिए और उनके कमेंट सेक्शन में ऐसे ऐसे कमेंट आप कर रहे हैं जिससे वो परेशान हो जा रही हैं। प्लीज़ ऐसा मत करिए। आप किसी के लिए अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी आपको करने का कोई हक नहीं है। और यूट्यूब हम किसी की मर्ज़ी से नहीं ज्वाइन करते हैं कि हमें किसी ने बोला तो हमने ज्वाइन कर लिया और किसी ने हमें बोला तो हम छोड़ देंगे, तो ये भी गलत है। कई लोग बोल रहे हैं कि आप परेशान हो, आप इतनी ही परेशान हो तो आप यूट्यूब क्यों नहीं छोड़ देते हो। यूट्यूब छोड़ना, यूट्यूब पे आना इतना आसान नहीं है फ्रेंड्स। जो यूट्यूब पर आते हैं, आए हैं और जो यूट्यूब पर पहले से हैं तो कहीं ना कहीं उनकी बहुत कड़ी मेहनत रही है, तब वो हैं। रात और दिन की मेहनत से वो आज मिलियन पर उनके सब्सक्राइबर हैं और इतना अच्छा उनका चैनल चल रहा है। तो मेरे और आपके कहने से तो वो चैनल नहीं छोड़ देंगी, यूट्यूब नहीं छोड़ देंगी। और मैं बहुत छोटी यूट्यूबर हूँ, लेकिन हाथ जोड़कर मैं रमा दी से प्रार्थना करती हूँ, रमा दी प्लीज़ लोगों की बातों में मत आइए। ऊंचाई पे पहुँचे हैं आप अपने दम से, ना कि लोगों की बदौलत से। तो लोगों का तो काम ही होता है ऊंचाई से नीचे गिराना, ये लोगों की फितरत होती है। ऊंचाई आपने कैसे पाई है ये तो आप जान सक, आपको खुद पता होगा रमा दीदी, और हम खुद आपके गवाह हैं कि आपने जो है मिलियन के सब्सक्राइबर कैसे इकट्ठा किए, कितनी मुश्किल आई थी, कितने कितने मेहनत करी आपने, एक छोटे से बेबी के साथ आप कितनी मतलब एक्टिव रही, पर डे वीडियो आपने डाले और आज भी आप पर डे वीडियो डालती हैं, उस समय से भी आप पर डे वीडियो डालती हैं। हालात कुछ ऐसे ऐसे भी हुए आपके लाइफ में तब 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 आपने भले एक दो दिन का गैप किया रमा दी, लेकिन आप हमेशा ब्लॉग डेली डालती हैं तो ऐसी लेडी को मैं तो सैल्यूट करती हूँ और ये आसान नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि आज मैं भी एक यूट्यूबर हूँ, बहुत छोटी यूट्यूबर हूँ, लेकिन यूट्यूबर मैं भी हूँ फ्रेंड्स और मैं भी वीडियो डालती हूँ। बहुत कठिन है, बहुत कठिन है अपनी फैमिली को, अपने बच्चे को, अपने घर को संभालते हुए यूट्यूब पर काम करना, यूट्यूब पर डेली वीडियो अपलोड करना बहुत मुश्किल काम है फ्रेंड्स। ये वो लोग नहीं समझ पाएँगे जो गंदे गंदे कमेंट कर रहे हैं। तो प्लीज़ रमा दीदी, आप लोगों की बातों में, लोगों के कमेंट पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। आप अपना ब्लॉग चैनल चलाइए। आप थोड़ा परेशान हैं, आप थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए, उसके बाद आप जो है कंटिन्यू वीडियो करिएगा। तो यही कहना था बस फ्रेंड्स कि प्लीज़ अब बंद करिए, बहुत हुआ। और आ, उनके बारे में, उनकी फैमिली के बारे में, या उनकी ननद के बारे में, या उनकी जिठानी के, देवरानी के बारे में, उनकी सास के बारे में, उनके बारे में कहने के लिए आप, आपको आपको कोई हक नहीं है, ना आपको ना मुझे, किसी को कोई हक नहीं है उनके बारे में कुछ कहने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, यही छोटा सा वीडियो आज आप सभी के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। और मैं भी एक लेडी हूँ, आप भी एक लेडीज़ हैं फ्रेंड्स। और अगली लेडीज़ के बारे में, यानी रमा दीदी के बारे में, ये जो भी यूट्यूब पर चल रहा है, क्या ये सही है? किसी को मेंटली इतना टॉर्चर करना, किसी को इतना झूठा बदनाम करना क्या सही है? बिल्कुल सही नहीं है फ्रेंड्स। मैं तो यही कहूँगी प्लीज़ अब बंद करिए। यदि उनके ब्लॉग आपको पसंद नहीं आ रहे हैं, वो आपको पसंद नहीं आ रही है, तो उनके ब्लॉग पे जाना बंद कर दीजिए, उन्हें देखना बंद कर दीजिए। लेकिन उन्हें इस तरीके से आप जलील मत करिए, इस तरीके से परेशान मत करिए। यही मैं कहना चाहूँगी। और मेरी सारी फ्रेंड्स, आप सबके क्या निर्णय हैं इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मैं रमा दीदी से हाथ जोड़कर यही प्रार्थना करूँगी कि रमा दी, आप लोगों की बातों में बिल्कुल मत आइए। आपने बहुत मेहनत कर, करी है, तब आज आप जो है मिलियन के सब्सक्राइबर पे हैं और आप इतना अच्छा मतलब जो है आपका चैनल चल रहा है। तो लोगों की बातों में आकर आप अपने चैनल को बिल्कुल मत बंद करिएगा और कंटिन्यू ब्लॉग करिएगा दीदी। और आपके लिए ढेर सारा मैं भगवान से प्रार्थना करूँगी, आप जल्दी से आपकी लाइफ में जो भी चल रहा हो जल्दी से सब ठीक हो जाए, आपका बेटा ठीक हो जाए और आप डेली ब्लॉग करें, यही यही कहना चाहूँगी। और चलिए फ्रेंड्स, ये बातें जो अच्छी लगी हो और मेरी बातें जो सही लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा एक।